हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में चर्चा करेंगे Dharmaj Crop IPO के allotment status के बारे में। कैसे allotment status check करना है, कहाँ पे चेक करना है, सब कुछ आपको बताऊंगा इस वीडियो में। करंट ग्रे मार्केट कितनी है वो भी आपको बताऊंगा। तो डेफिनेटली एक इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, तो पूरा आप ज़रूर देखिएगा। फ्रेंड्स, पहली बार अगर आपने चैनल को विजिट किया है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। So friends, Dharmaj crop guard, Dharmaj crop guard का आईपीओ का अलॉटमेंट आज आ जाएगा। सबसे पहले तो आपको समझना होगा कि अलॉटमेंट क्या मिलना आसान है। तो दोस्तों सबसे पहली बात, अलॉटमेंट मिलना बहुत ज़्यादा आसान नहीं है। सी, जिस प्रकार से सब्सक्रिप्शन निकल के आया था, 21.53 टाइम्स रिटेल कैटेगरी सब्सक्राइब हुई थी। 21.53 टाइम्स रिटेल कैटेगरी के सब्सक्राइब होने का मतलब ये है कि अगर आप मल्टीपल बिट्स को निकाल भी दे और राउंड ऑफ 20 भी कर ले तो 20 में से एक जने को आईपीओ मिलने वाला है। तो आप देख लीजिए कि बहुत आसान नहीं होने वाला है कि आपको आज अलॉटमेंट मिल जाए, but again all the best wishes to all of you. अब दोस्तों अलॉटमेंट चेक कैसे करना है? सो देखिए दो वेबसाइट्स है। अब दो वेबसाइट पर जाके आपको चेकआउट करना रहता है, तो कैसे आपको चेक करना है वो हम देख लेते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहली जो वेबसाइट है वो है बीएसई की, और बीएसई की वेबसाइट के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिए। कैसे चेक करना है यहाँ पे आपको, सबसे पहले दोस्तों आपको इशू टाइप पे जाना है, then equity पे क्लिक कर देना है। इक्विटी पे दोस्तों क्लिक करने के बाद इशू नेम पे आपको जाना है। सी इशू नेम पे यहाँ पे डालना क्या है, धर्माज क्रॉप गार्ड। ये देखिए दिख रहा है Dharmaj crop guard. Dharmaj crop guard पे दोस्तों क्लिक करने के बाद यहाँ पे वापस एक बार साइट रीलोड हो जाएगी। अब आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप अपना एप्लीकेशन नंबर डाल दीजिए या तो आप पैन नंबर डाल दीजिए। एप्लीकेशन नंबर कहाँ मिलेगा? एप्लीकेशन नंबर आपके रजिस्टर्ड मेल आईडी पे, ठीक है, रजिस्टर्ड मेल आईडी पे आपको मिल जाएगा। तो मेल आईडी पे आप जाइए, चेकआउट कर दिए कर लीजिए, वहाँ पे आपको मिल जाएगा आपका एप्लीकेशन नंबर। अगर वहाँ पे नहीं भी दिखता है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अगर आपके पास आपका पैन कार्ड है तो वो आप डाल सकते हैं। उसके बाद बस आपको I am not robot पर क्लिक कर देना है और उस पर सबमिट कर देना है। अब बहुत बार होता क्या है दोस्तों, नो रिकॉर्ड फाउंड दिखाता है। क्या दिखाता है? नो रिकॉर्ड फाउंड। अब बहुत लोग समझ लेते हैं कि नो रिकॉर्ड फाउंड का मतलब ये है कि मुझे आईपीओ नहीं मिला। तो दोस्तों ऐसा नहीं है। नो रिकॉर्ड फाउंड का मतलब ये है कि अभी तक जो अलॉटमेंट है वो स्टार्ट नहीं हुआ है। ये बात ध्यान रखिएगा, अभी तक क्या है, अलॉटमेंट स्टार्ट नहीं हुआ है, इसका साइन ये होता है नो रिकॉर्ड फाउंड का, ठीक है। तो ये चिंता मत करिएगा अगर आपको ऐसा दिखता है। नो रिकॉर्ड फाउंड का मतलब बस ये है कि अभी तक allotment is not started yet. तो अब दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे आपको चेक कैसे करना है दूसरी वेबसाइट से। मैं प्रेफर भी यही करूँगा कि आप दूसरी वेबसाइट जो रजिस्ट्रार वेबसाइट होती है वहाँ से चेक करें, because registrar website पे बिल्कुल सही ढंग से दिखता है। तो दोस्तों जो Dharmaj Crop Guard की रजिस्ट्रार है वो है Linkintime. सो दोस्तों जो दूसरी वेबसाइट है वो है Linkintime. Linkintime की वेबसाइट पे आ चुके हैं, ये कंपनी के रजिस्ट्रार वेबसाइट भी है। अब रजिस्ट्रार वेबसाइट की बात हम क्यों कर रहे हैं, because registrar पे आप इजीली चेकआउट कर सकते हो और वहाँ पे देखिए पूरा प्रोसेस दिखाता है। जब तक अलॉटमेंट स्टार्ट होता नहीं है वैसे ये नाम दिखाता ही नहीं है। और अभी तक दोस्तों यहाँ पर अगर आप ढूंढने भी जाएंगे तो धर्माज क्रॉप गार्ड का नाम नहीं है। ये चार ही आईपीओ दिखा रहे हैं तो धर्माज क्रॉप गार्ड का नाम नहीं है। इसका मतलब क्या है कि अभी तक अलॉटमेंट स्टार्ट नहीं हुआ है, right, not started yet. So ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अभी तक दोस्तों अलॉटमेंट नहीं स्टार्ट हुआ है।
टाइम लगता है, कब स्टार्ट हो सकता है? मोस्टली सेवन पी एम के बाद। अब Linkintime की मैं आपको एक दिक्कत भी बता देता हूँ, दिक्कत ही कह सकते हैं इसको कि होता क्या है Linkintime पे जो मोस्टली I P Os आते हैं वो थोड़े से लेट ही शो होते हैं। मतलब अगर डेट आज की है तो बहुत बार हुआ क्या है कि कल तक आईपीओ का अलॉटमेंट हमको पता चला है, तो ये अब दिक्कत रह सकती है। उससे पहले हो सकता है कि आपके पास आपकी बैंक की तरफ से मैसेज आ जाए कि आपका पैसा या तो डेबिट हो गया या तो क्रेडिट हो गया। अगर डेबिट का आ जाए तो डेफिनेटली आपका पैसा यहाँ पर कट गया, इसका मतलब आपको आईपीओ मिल गया। और क्रेडिट का मैसेज आता है, इसका मतलब यही है कि आपको आईपीओ मिलना नहीं है, आपका जो ब्लॉक्ड अमाउंट था वो वापस से अनब्लॉक हो चुका है। तो यही दोस्तों पता चल सकता है। मोस्टली सात बजे के बाद स्टार्ट हो जाना चाहिए, अगर नहीं होता है तो वो अपने आप में एक दिक्कत है, because Linkintime में पहले भी काफ़ी जो आई पी ओज आए वहाँ पे मोस्टली टाइम काफ़ी लगा है, मतलब Linkintime रजिस्टर कह सकते हैं थोड़ा सा स्लो है। तो अब देखना होगा किस प्रकार से चलता है, बट ये है कि हाँ मोस्टली ये स्टार्ट हो जाना चाहिए after seven P M. Current दोस्तों ग्रे मार्केट की बात करें सो जो करंट दोस्तों ग्रे मार्केट है Dharmaj Crop की वो फिफ्टी रुपीज़ है। पचास रुपये का मतलब यही है कि देखिए twenty one point one zero percent तक का आपको रिटर्न मिल सकता है, तो एक अच्छा मुनाफा मिल सकता है। तो definitely all the best best wishes to all of you कि आपको अलॉटमेंट मिल जाए। हाँ ये है कि अगर आपका अलॉटमेंट नहीं मिलता है तो आपका पैसा जो है वो कल या फिर परसों के अंदर आपको वापस मिल जाएगा और एट्थ को इसकी लिस्टिंग भी हो जाएगी। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही था, होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा, अगर लगा तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार जुड़े सब्सक्राइब कर देना। Thank you friends for watching this video.